किसान इस वक्त शंबू वोडर पर मौजूद हैं उनकी तरफ से दिल्ली कुछ का आवान किया गया है हालांकि पहले दिन किसान दिल्ली की तरफ आगे नहीं बढ़ पाए क्योंकि पुलिस की तरफ से उन्हें रोक लिया गया था काफी वहाँ पर बेरिकेट्स लगाए गए थे साथी साथ किसानों को रोकने के लिए आसू गैस के गोले भी छोड़े जा रहे थे वहीं किसानों की तरफ से पत्राव किया जा रहा था कई पुलिस कर्मी भी घायल हुए और किसान भी कल कई घायल हुए है लेकिन आज एक बार फिर से किसानों की तरफ से दिल्ली कूच का आवान क्या गया राजू पटना से आए हैं हन्ना तीन दिन हो गया आज जी अब रोड खुलेगा जाम हटेगा तभी जाएंगे आगे जाने ही नहीं दे रहे हैं चावा लाइजी लाम जैविर शिंग है वो टावा से आए है और चंदिगड़ जाना है परसों से खड़े हैं रात को यह सब परेशानी परेशानी और क्या है किसान बन वजए से और वो पुलिस वाले भी निकलने दे रहा है या जानुट कह हुआ सो सबस्क्राइब एकogenic को ये ये के लो श्रीजी में खाने पीने का अब देख रहे आप खाने पीने का तो आप जैसी तेस होटल पी खाएंगे और का अब हम पूना से भर के आया हैं सर चंडीगाड और लुदियाने का माल है एक फरीदाबाद का था उसका खाली करके आए तो करनल में कल परसों साम को पांच बुझे गुआ दिय और निकल के आए तो करनल फिर यम्ना नगर वाले रोड पर घुमा रहे थे तो वहां साइडी में लगा के खडे दे गंटे फिर वहां से थोड़े तो यहां कल से खड़े हैं आगे पता चल रहा है कि कि इस रोड पर घाड़ी जा सक्ति हो उस पर बंद कर रखे हैं क्या महा पास नहीं पास नहीं होगी यह तस्वीर हम आपको करनाल में नेशनल हाईवेश चावारीस से दिखा रहे हैं जहापर आप दिख सकते हैं पुलिस की तरफ से बैरिकेट्स लगाए गए हैं कंटेनर यहां पर लगाए गए हैं और बैरिकेट्स के उपर आप कंटीले तार आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हाइडरा भी बुलाए गए हैं ताकि हाइवे को ब्लॉक किया जाए अगर किसान आगे की तरफ बढ़ते हैं तो साथी साथ आप देख पा रहे हैं कि SSB के जवान यहाँ पर मौझूद है अगर ट्रैफिक विवस्ता की बात करूं तो ट्र सारू रूप से यहाँ पर चलती हुई नजर आ रही है तमाम लोग अपने वाहनों से दिल्ली की तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं अगर लोगों को चंडीगड से दिल्ली की तरफ जाना है तो वो जो रास्ता इस्तेमाल कर रहे हैं वो पंचकुला से यमना नगर, यमना कम नजर आ रहा है यानि कि जो वहानों की संख्या है वो कम है क्योंकि लगातार लोगों को इस बात की जानकारी है कि किसान अंदोलन चल रहा है ऐसे में घर से बाहर ना निकला जाए देखना ये होगा कि आने वाले समय में क्या स्थिती बनती है क्योंकि अभी किसान शंबू बोर्डर पर है उसके बाद उन्हें रोकने का प्रियास शाहबाद में किया जाएगा उसके बाद उन्हें रोकने का प्रियास पीपली में किया जाएगा और करनाल भी उन्हें रोकने के लिए कड़े बंदोबस्त परशाशन की तरह से किये गए हैं बहराल क्या कुछ रहता है ये आने वाले वक्त में बता चलेगा लेकिन किसानों का आवान है कि वो दिल्ली की तरफ कूच करेंगे News 18 हर्याना के लिए करनाल से इमान शुना रहा है